अगर आप यश्च पैंक के ग्रहक हैं तो आपकी लिए एक रहत की खबर हैं दरसल सरकार ने यश्च पैंक पूर्ण गठत योजना को नोटिफाई कर दिया हैं इसके मुताबिस संकट में फसे यश्च पैंक पर लगी रोग 18 मार्च को हटाल हटा दी जाएगी गजट नोटि के मुतापित पूर्ण कठित पैंक पर सरकार द्वाराज जारी रोग का देश इस योजना के शुरू कितिती से तीसरे कामकाजी दीवस को शाम 6 बजे से अप्रभावी हो जाएगा असान भाशन में समझे तो बैंक पर लगी रोग 13 मार्च से तीसरे कामकाजी दिन यानी 18 म मार्च को हटा दी जाएगी इसके बाद यश्च बैंक के ग्राहक पहले की तरह पैसों की निकासी कर सकेंगे आपको बता दे कि भारते रिजर्व बैंक ने पांच मार्च को यश्च बैंक पर कई तरह की पाबंदिया लगा दी थी इससे इसके तहत खाता धारक तीन अप्र दारी खरीदने का एलान किया है इसमें 26 फिजदी शेयर में तीन साल का लोक इन है यानि एक बार खरीदने के बाद तीन साल तक के लिए इन शेयरों को नहीं बेचा जा सकेगा इसके अलावर नीजी शेतर के एक्सिस बैंक भी यश्च बैंक को 600 क्रोड रुपे का निवेश करेगा वहीं हाउसिंग फाइनेंस कंपनी एच डी एपसी ने एक हजार क्रोड रुपे और कोटक महिंदरा बैंक ने 500 क्रोड रुपे की पूंजी निवेश करने का एलान किया है इसी तरह आइसी आइसी बैंक ने भी यश्च बैंक को 100 क्रोड शेरों की अधिक रहन के पिकल क्रोड दूंगट अखे के वशी नेचे लिए्बाइंक मारे ट्रॉब प्सैंट इड़रे का क्रोड बादा में और स्थक्श बैंक एजसी tsarac-Hinaura, जिये सьनॹ धक पर किता हम कि मह भीन की जिविप्स्रभ दिने में एला भे पुब लिवता ट्रॉ प्रिस्टी आपका अपर पिक श्रॉट पर पाने के लिए बेल इकन को खिक करें हमारी चैनल को लाइब शेर और सुब्स्क्राइब करें प्रिस्टी आपका अजिए वन्य हैं